संसत के मांसुन सत्रका गुरुवार को चोधवा दिन है संसदी कारिम मंत्री किरें रिज्जू दोपर बारा बजे राज्यसभा में मोजूत रहेंगे जहां से वकफ संपत्ती विधेग 2014 को वापस लिया जाएगा इसके बाद दोपर एक बजे लोकसभा में वकफ अधिनियम 1945 में संशोधन करने के लिए एक विधेग पेश करने की अनुमती के लिए प्रस्ताव पेश करेंगे इसके अलावा मुसल्मान वकफ अधिनियम 1923 को निरस्त करने के लिए एक विधेक पेश करने की अनुमति का भी प्रस्ताव पेश करेंगे यह बिल पास होने के बाद वकफ बोर्ड किसी भी संपत्ती को अपना नहीं बता सकेगा अभी वकफ के पास किसी भी जमीन को अपनी संपत्ती घोशित करने की शक्ती है जमीन पर दाविस से पहले उसका वेरिफिकेशन करना होगा इससे बोर्ड की मनमानी पर रोक लगेगी बोर्ड के पुनर गठन से बोर्ड के सभी वर्गों समेथ महिलाओं की बागीदारी भी बड़ेगी मुस्लिम बुद्धी जी भी महिलाएं और शिया और बोहरा जैसे समुआ लंबे समय से मौजुदा कानूनों में बदलाओं की मांग कर रहे हैं इसी के साथ मैंने रही है एश्या इस इंडिया के साथ हन्ने वार्ड झाल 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 झाल